जय Hind to all, hello NDA friends, welcome to Centurion Defence Academy. मैं रिजवान खान आप सबका वेलकम करता हूं। तो प्यारे बच्चों, जैसे कि आपका NDA का जो एग्ज़ाम होने वाला है वो सिक्सटीन अप्रैल को होने वाला है। सिक्सटीन अप्रैल 2023 को जो होने वाला एग्ज़ाम है उसके लिए हम आपको बायो एंड Chemistry का कुछ टिप्स आपको देने जा रहे हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत बेहतरीन साबित होगा। तो प्यारे बच्चों, थोड़ा सा समझ के आपको रखना है कि एग्ज़ाम में जाएं तो Chemistry और बायो के लिए क्या-क्या चीज़ें तैयार करके जाएं। तो उनमें कुछ खास चीज़ें, जैसे आपको सबसे पहले मैं बायो के सेगमेंट से बात करता हूँ, क्योंकि बायो के क्वेश्चंस जो आते हैं वो टेन क्वेश्चंस आपको आते हैं NDA में, जिसमें आपको फोकस करना है कि कुछ चैप्टर जो हम बता रहे हैं, जिस चैप्टर में आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है उसको ध्यान में रखना है। जैसे सबसे पहला इंपॉर्टेंट जो है सेल, सेल के बारे में आपको देखना है कि सेल, सेल के सारे ऑर्गेनेल्स के बारे में बात करना है। प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक सेल में difference, plant cell, animal cell में डिफरेंस, और जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लोरोप्लास्ट हो गया, वैक्यूल हो गया, राइबोसोम हो गया, न्यूक्लियस हो गया, इन सभी के फंक्शंस जानने हैं। और कभी-कभी पूछ लेता है डिस्कवरी वगैरह, थोड़ा मोड़ा डिस्कवरी ध्यान रखना। इसके बाद सेल डिवीजन आता है। सेल डिवीजन में जैसे माइटोसिस और मियासिस में क्या डिफरेंस होता है, ये डिफरेंस आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं हम लोग, ब्लड की बात करें तो ब्लड में आपको ध्यान रखना है कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स में डिफरेंस, और ब्लड ग्रुप किसने दिया, जैसे कार्ल लैंडस्टीनर ने दिया, तो ब्लड ग्रुप के बारे में, और जैसे मान लो ब्लड ग्रुप पेरेंट्स का जो ब्लड ग्रुप है आ, उसमें जो है बच्चों का क्या ब्लड ग्रुप हो सकता है, पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, उसको ध्यान रखना है। साथ में उसी से रिलेटेड होगा, हार्ट से रिलेटेड बात होगा, किसमें कितने चैम्बर हार्ट होते हैं, उन सबको फोकस करिएगा कि जैसे रेप्टाइल्स में जो है थ्री चैम्बर्स होता है, फिशेज में दो चैम्बर होता है, है ना, एम्फीबिया में थ्री चैम्बर्स होता है, मैमल्स और बर्ड्स में, मैमल्स और बर्ड्स में फोर चैम्बर होता है, है ना। डाइजेशन इंपॉर्टेंट चैप्टर है, डाइजेशन से दो क्वेश्चन आ जा रहे हैं, सेल से दो क्वेश्चन आ जा रहे हैं, ब्लड से एक क्वेश्चन आ जा रहा है। जैसे डाइजेशन की बात करें तो डाइजेशन सबसे ज्यादा कहाँ होता है, एंजाइम कहाँ कहाँ से निकलते हैं, जैसे मान लो स्टमक से कौन सा एंजाइम रेनिन निकल रहा है, पेंक्रियास से कौन सा एंजाइम निकल रहा है, ठीक है, और इंटेस्टाइन में कौन सा एंजाइम निकल रहा है, डाइजेशन की स्टार्टिंग कहाँ से होती है, ये सारी चीजें ध्यान रखना। हार्मोन्स में प्लांट हार्मोन के बेसिक फंक्शन आप पढ़ लीजिएगा कि बेसिक फंक्शन क्या क्या है, जैसे इंसुलिन है, एड्रेनालिन है, प्लांट हार्मोन में जिबरेलिन है, ऑक्सिन है, साइटोकाइनिन है, एब्सिसिक एसिड है, ये हार्मोन हो गए। इसके बाद आता है हम लोग का विटामिन्स। विटामिन्स में विटामिन्स का केमिकल नेम, उनके होने वाले डिफिशिएंसी डिजीजेस। अब डिजीज पे आ जाओ, डिजीज बड़ा इंपॉर्टेंट आपका है, जैसे वायरल डिजीज, बैक्टीरियल डिजीज, कौन सी वैक्सीन किसने बनाई, खोजी, उसके बारे में ध्यान रखना है, और डिजीज उसका इफेक्ट कहाँ होता है उसके बारे में। तो ये चैप्टर है। कभी-कभी इकोलॉजी से क्वेश्चन पूछ लेता है कि टर्म दिया, पिरामिड, एनर्जी का पिरामिड कैसा होता है, बायोमास का पिरामिड कैसा होता है, वो पिरामिड वगैरह के बारे में। और ज्यादातर जो क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं एप्लीकेशन बेस्ड हैं, है ना, तो एप्लीकेशन बेस्ड पे आपको ज्यादा फोकस करना है।
तो ये तो सेगमेंट हमारे जो है, जैसे अभी प्लांट, प्लांट के बारे में बात करें, जैसे प्लांट में stem, root, leaf, flower, fruits, इनके बारे में भी जानना है। जैसे अब मान लो पूछा कैरेट क्या है, तो रूट है, ऐसे जानना है। जैसे आपसे पूछा सनफ्लावर क्या है, इन्फ्लोरेसेंस है, है ना। टिश्यू से क्वेश्चन आ रहा है, टिश्यू से जरूर क्वेश्चन आ रहा है। टिश्यू में जैसे प्लांट टिश्यू, एनिमल टिश्यू, तो टिश्यू में भी आपको ध्यान रखना है कि टिश्यू और कुछ स्ट्रक्चर, जैसे एनिमल फिजियोलॉजी की बात करें, एनिमल फिजियोलॉजी में जैसे हो गया हमने डाइजेशन बताया आपको, ब्लड बताया, एक्सक्रीशन वगैरह में कभी पूछ लेता है कि यूनिट क्या है एक्सक्रीशन का, नेफ्रॉन हो गया। रेस्पिरेशन में आर्गन हमारे कौन कौन से होते हैं उसके बारे में, क्लासिफिकेशन के बारे में थोड़ा सा पढ़ के जाना कि जैसे मान लो एनेलिडा सबसे बड़ा जो है फाइलम है, इंसेक्टा सबसे बड़ा क्लास है, तो ये फाइलम के बारे में आपको ध्यान रखना कि फाइलम या क्लासिफिकेशन कैरोलस लीनियस ने दिया। ये सेगमेंट हो गया हमारे बायो का। तो इतने चैप्टर जो मैं डिफरेंस बता रहा हूँ, जो डिस्कवरी बता रहा हूँ, उन चीज़ों को फोकस करिएगा तो आपके बायो के टेन के टेन क्वेश्चन आप आराम से अटेम्प्ट कर लेंगे। अब रही बात Chemistry की, तो Chemistry में बात करते हैं तो Chemistry में आपको क्या फोकस करना है। Chemistry में आपको फिफ्टीन क्वेश्चंस मिलते हैं। फिफ्टीन क्वेश्चंस में आपको जो चैप्टर आपको ध्यान दिला रहे हैं तो उसको ध्यान से सुनना। एटॉमिक स्ट्रक्चर दो क्वेश्चन आ जाते हैं, atomic question, chemical bonding and periodic table, इनसे दो दो क्वेश्चन मतलब सिक्स क्वेश्चन यहीं से बन जा रहे हैं। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में आप जैसे डाल्टन की थ्योरी, रदरफोर्ड की थ्योरी है, है ना, बोस का एटॉमिक मॉडल है, तो ये सारे पढ़ना है। आप प्रिंसिपल हो गया। इसके अलावा जैसे क्वांटम नंबर के बारे में ध्यान रखना, क्वेश्चन आ जाता है क्वांटम नंबर से कि मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन किसी सब सेल में कितने हो सकते हैं, सब सेल में कितने हो सकते हैं, ऑर्बिटल क्या होते हैं, वो सारी चीज़ों को ध्यान रखना। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर आपका इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की डिस्कवरी हो गई, इन सारी चीज़ों को बात ध्यान रखना। इसके बाद दूसरा जब चैप्टर आ जाता है हमारा केमिकल बॉन्ड। केमिकल बॉन्ड में टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स पढ़ना है, और जैसे मान लो कोई कंपाउंड दिया उसमें कौन कौन से बॉन्ड शामिल हैं, आयनिक है, कोवेलेंट है, कोऑर्डिनेट है, हाइड्रोजन बॉन्ड है, मेटेलिक बॉन्ड है, मेटल का प्रॉपर्टी, ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है। साथ में hybridisation, S P, S P two, S P three, ये चीज़ों को ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट चैप्टर आता है पीरियोडिक टेबल। पीरियोडिक टेबल में अब जैसे कौन सा सबसे छोटा एलिमेंट है, आइसोटोप्स क्या है, आइसोबार्स क्या है, इसके बाद इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा है किसकी कम है, आयनिक मोबिलिटी की बात हो गई, इलेक्ट्रॉन अफिनिटी की बात हो गई, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात हो गई, आयनाइजेशन पोटेंशियल के बारे में बात हो गई, कितनी इनर्ट गैस हैं, D block, P block, F block, S block, कितने कितने एलिमेंट किसमें हो सकते हैं, और टू एट एट मतलब क्लासी कैसे जो है क्लासीफाई करते हैं, कैसे जो है फुलफिल करते हैं इलेक्ट्रॉनों को, कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें। तीन चैप्टर ये मेन हो गया। चौथा चैप्टर हमारा आता है acid base salt. Acid base salt में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है आपका कि पांच छह एसिड, जैसा ऑक्सैलिक एसिड टोमेटो में पाया जा रहा है, ठीक है, एप्पल में मैलिक एसिड पाया जाता है। ऐसे पांच छह एसिड का सिर्फ कर्ड में लैक्टिक एसिड है, मिल्क में, श्योर मिल्क में लैक्टिक एसिड है, ठीक है, टेमरिंड में टार्टरिक एसिड है। तो ये एसिड्स हो गए। Acid base, Lewis acid theory है, लुईस बेस थ्योरी है, आर्हेनियस का कॉन्सेप्ट है, ब्रॉन्स्टेड लोरी कॉन्सेप्ट है। तो ये कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन आपका, एक या दो क्वेश्चन इसी पे पीएच भी आ जाता है। साथ में जैसे सोल्यूशन की बात करें, सोल्यूशन में जैसे मोल कॉन्सेप्ट है और solution molarity, normality, mass percentage, weight percentage, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मोल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा आता है टॉपिक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में सिर्फ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज याद रख लेना, तो जिसमें इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से रेडॉक्स भी कंप्लीट आपका हो जाता है, तो जिसमें ऑक्सीडेशन नंबर आपसे पूछा, पूछा जा सकता है। तो रेडॉक्स इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज अगर आप याद रखें, रिएक्टिविटी का टेबल याद रखो कि ऊपर से नीचे आने पर रिएक्टिविटी घटती है, तो इसका मतलब बस वो टेबल सिर्फ याद रख लो तो एक क्वेश्चन आपका डन होता है वहां पे। रेडॉक्स रिएक्शन भी उसी से कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद आ जाओ एलॉय, एक क्वेश्चन एलॉय से आ रहा है। फिर कंपाउंड के मतलब फार्मूले जो हैं उससे क्वेश्चन आपका एक बन जा रहा है। फिर Chemistry इन एवरीडे लाइफ, जो डेली लाइफ में मेडिसिन है, पॉलीमर है, इन चीजों का भी फोकस आपको करना है। क्वेश्चंस यहां से बहुत उठ रहे हैं, तो ये चीज है। वाटर हार्डनेस बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टेम्परेरी या परमानेंट है। ओर्स के बारे में जरूर ध्यान रखना। गैसेज इंपॉर्टेंट गैस जैसे लाफिंग gas, tear gas, marsh gas, फलों को पकाने वाली गैस, ये सारी चीजों को ध्यान रखना है। तो ये सारे टॉपिक जो है आपके Chemistry को 15 क्वेश्चंस कवर कर जाते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपसे यही मेरा रिक्वेस्ट है कि आप बेहतर से बेहतर परफॉर्म करें। आप सभी nda जो है रिटर्न क्वालिफाई करने के बाद फिर जो है एसएसबी की प्रिपरेशन के लिए Centurion Defence Academy जरूर आइए। और मेरा यही टारगेट है, आप देश का नाम करें, अपने पेरेंट्स का नाम करें, अपने इंस्टीट्यूट का नाम करें, खूब ढेर सारी खुशियां जो है बांटें, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीजें रहेंगी कि आप लोग जो है बिल्कुल एकदम फ्रेश माइंड से जाइए, एग्जाम दीजिए, बेहतर परफॉर्म करिए और सभी लोग सेलेक्ट हों, ठीक है। तो इन चीजों का ध्यान रखें। निगेटिव मार्किंग है तो निगेटिव मार्किंग का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा और साथ में क्वेश्चंस जैसे आते हैं तो जरूर कायदे से पढ़ के क्वेश्चन करें। जो क्वेश्चन एकदम कॉन्फिडेंट आप हो जिस क्वेश्चन में, उसी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें। तो बस यहीं तक, बाकी आप चीजों को ध्यान रखें, सभी लोग सेलेक्ट हों। All the best, okay, thank you and जय हिंद।
सन 2022 में भारत में सर्वाधिक सिलेक्शन देने के बाद अब सन 2023 में बारी है अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ने की। आप भी बन सकते हैं हमारे इस कारवां का हिस्सा, हमारी ऐतिहासिक कामयाबी का हिस्सा। आज ही संपर्क करें हमारे ऑफिशियल नंबर पर और ज्वाइन करें Centurion Defence Academy.